पांडवों से जुड़ी है केदारनाथ की मान्यता महाभारत के समय यानि द्वापर युग में केदार्ख शेत्र में शिव जी ने पांडवों को बेल रूप में दर्शन दिये थे वर्तमान मंदिर का निर्मान आधी गुरु शंकराचारे ने आठवी, नौवी सदी में करवाया था ये मंदिर उत्तराखन के चार धामों में से एक है मंदिर समुद्र तल से करीब 3583 मीटर की उचाई पर है केदारनाथ की असली कहानी क्या है? मान्यता है कि महाभारत के युद्ध में विजई होने पर पांडव अपने भायों की हत्या से मुक्ती के लिए भगवान शिफ का आशीरवाद पाना चाहते थे परन्तु, भगवान उनसे कर्म से खुश नहीं थे, इसलिए वी केदारनाथ चले गए पांडव भी उनके दर्शन के ये केदारनाथ पहुँच गए केदारनाथ में शिफ का कौन सा भाग है? ऐसा कहा जाता है कि इनमें से प्रतियेक स्थल भगवान के एक अंश को समर्पित है केदारनाथ भगवान शिफ का कूबर, मद महेश्वर, उनकी नाभी, तुंगनाथ, उनकी बुजाए, रुद्रनाथ, उनका चेहरा, कलपेश्वर, उनकी जताया केदारनाथ का शिफलिंग कैसे दिखता है? केदारनात शिवलिंग की आकृते केदारनात मंदिर का शिवलिंग त्रिबुजाकार है और इसलिए शिव मंदिरों में अद्वितिय है जो मंदिर के गर्ब ग्रिह, गर्ब ग्रेह में रखा गया है केदारनात मंदर में भगवान शिव के वाहन नंदी के साथ पार्वती, भगवान क्रिश्न, पांच पांडवों और उनकी पत्नी ड्रौपदी, नंदी, वीर्भद्र और अन्य देवी देवताओं की मूर्तिया है